Malharrao Holkar Maratha साम्राज्य के एक ऐसे सामंत थे जो परम पराक्रमी और युद्ध कौशल में निपुण होने के साथ साथ मालवा के प्रथम मराठा सूबेदार थे। वो होलकर राजवंश के प्रथम राजकुमार थे जिसने इंदौर पर शासन किया। मराठा साम्राज्य को उत्तर की तरफ प्रसारित करने वाले अधिकारियों में मल्हार राव का नाम प्रमुख रूप से अग्रणी है। अपनी क्षमता पर पूरा विश्वास रखने वाले होलकर जी काफी महत्वाकांक्षी थे और इसी के चलते उन्होंने सबसे पहले एक योद्धा के रूप में 1715 में खान देश के एक सरदार कदम बांदे की सेना में काम किया, जिसमें उन्हें अग्रणी योद्धा के रूप में गिना जाता था। उनके पराक्रम के चर्चे जल्द ही पेशवा के खास लोगों में शुमार होने लगी और यहीं से उन्होंने सफलता के पायदानों को नापना शुरू कर दिया था। उनको उनकी चातुर्य युद्ध कौशल के ही चलते 500 लड़ाकू सैनिकों के दस्ते का प्रभारी बना दिया गया। सन 1728 में हुई हैदराबाद के निजाम के साथ मराठों की लड़ाई में उन्होंने ही निजाम को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था, क्योंकि उनकी ही टुकड़ी ने निजाम के सैनिकों को मिलने वाली रसद आदि की आपूर्ति काट दी थी, जिसके चलते निजाम के सैनिकों को भूखे मरने की नौबत आ गई। इस विजय के बाद पेशवा मल्हार राव से बहुत प्रभावित हुए और होलकर को और बड़ी जिम्मेदारी सौंपते हुए बड़ा इलाका और बड़ी सेना दे दी गई। धीरे धीरे सन 1748 तक मल्हारराव होलकर की गिनती बहुत बड़े योद्धाओं में होने के साथ उन्हें किंगमेकर के रूप में जाना जाने लगा और धीरे धीरे इंदौर और आसपास के तमाम इलाकों में उनका अपना खुद का कायदा और कानून चलने लगा। यद्यपि फिर भी उन्होंने मराठों के साथ हमेशा ही सहयोग रखा और मराठों के साथ हर युद्ध में शामिल रहे। कालांतर में इसी रण कौशल के दम पर मराठों ने मार्च 1758 में मल्हार राव के नेतृत्व में सरहिंद के बाद लाहौर तक जीतकर दुर्रानी की सेनाओं को गाजर मूली की तरह काट डाला था। अटक को जीतने के बाद कहा गया कि मराठा राज्य अटक से कटक तक हुआ करता था। होलकर के सहयोग से मिली इस विजय को, मराठों की विजय गाथा को आज भी अक्सर लोग अटके पार झंडा रोवला कह के सम्मानित करते हैं। पानीपत की निर्णायक लड़ाई में इस वीर योद्धा मल्हार राव ने लुटेरे और हत्यारे अहमद शाह अब्दाली की सेना को तहस नहस कर दिया था। इस युद्ध में जब विश्वास राव पेशवा वीरगति को प्राप्त हो गए तब मराठों का मनोबल गिरने लगा। ऐसे समय में तत्कालीन मराठों के सेनापति सदाशिवराव भाऊ ने मल्हार राव को बुलाकर उनसे उनकी पत्नी पार्वतीबाई को सुरक्षित जगह ले जाने का आग्रह किया, क्योंकि मराठे अब्दाली की सेना के क्रूर और नारियों के प्रति बेहद ही घृणित नजरिए से वाकिफ थे। इस आदेश का पालन मल्हार राव ने किया, जिसे बाद में झोला छाप चाटुकार इतिहासकारों ने दूसरे रूप में होलकर जी के सैनिक जीवन में भागने की झूठी कहानी गढ़कर दुष्प्रचारित करते रहे। कालांतर में इस पराक्रमी योद्धा मल्हार राव का स्वर्गवास 20 मई 1766 में आलमपुर में हुआ। इस महायोद्धा की एक ही संतान थी जो काफी पहले एक युद्ध में बलिदान हो चुकी थी। खंडेराव की मौत के बाद उनकी पत्नी अहिल्याबाई होलकर को मल्हार राव ने सती होने से रोका था। अहिल्या के बेटे और मल्हार राव के पोते माले राव को इंदौर की सत्ता मिली, लेकिन कुछ ही महीनों में उसकी भी मौत हो गई। इसके बाद अहिल्याबाई होलकर ने सत्ता संभाली, जो कि एक कुशल शासिका साबित हुई।